तो कल 14 फेवरी यानि 14 फेवरी को है बसंद बंचमी का दियोहार बसंद बंचमी क्यों मनाते हैं? इस दिन माँ सरस्वती की ही पूजा क्यों होती है? और हमें क्या क्या करना चाहिए? क्या क्या उपाए हम कर सकते हैं इस दिन? और किन लोगों को इससे benefit हो सकता है उसकी सारी बात करते हैं तो सबसे पहले समझ लेते हैं कि बसंत पंचमी का जुद्योहार है वो मनाया जाता है मा सरस्वती के लिए और वो इसलिए क्योंकि आज के दिन इनका जन्म दिवस होता है जैसे के हम बच्पन में हमेशा प्रेयर स्कूल में करा करते थे जै जै मा सरस्वती देवी वीना पुस्तक थारिनी अब इससे क्या मतलब बनता है जब भी कोई स्कूल, institutions, colleges में कोई भी कारिकरम, कोई भी प्रोग्राम, कोई भी एक्स्ट्रा कारिकिलर आक्टिविटी ज़िए जिस तरह से मैंने माँ सारस्वधी को यू रखा है पीले बस्तर पहना के और आप देख सकते हैं यह माँ के हाथ में वीना और यहां पुस्तक उनके हाथ में दिखती है So, इससे क्या मतलब है? क्योंकि जो वीना है वो entertainment को और हमारे मनुरंजन को प्रदश्यत करती है और जो पुस्तक है वो ग्यान को, knowledge को, studies को बच्चों की उसको represent करती है तो इसलिए जब भी आप देखेंगे कोई बड़े institutions होते हैं, schools होते हैं वहां आपको मा सरस्वती की बहुत बड़ी मूरत दिख जाती है तो सबसे पहले तो ये बच्चों के लिए बहुत-बहुत important और significant day होता है जिस दिन बच्चों को मा सरस्वती की पूजा करनी चाहिए और वैसे भी daily routine में भी हमको मा सरस्वती को ध्याना ही चाहिए क्योंकि मा सरस्वती जो है वो बुद्धी की देवी है अब बुद्धी जब आती है तब ही हम कुछ ऐसे कारे कर बाते हैं ऐसे काम कर बाते हैं अपनी life में जिससे की हम better person बन सके हमें knowledge मिल सके हमें growth मिल सके और जब ये सब कुछ आता है तो उसके बाद आ दी है पूजा मा लक्ष्मी की सो ये सब चीजें हमें मालूम है और हम समझना हमें जरूरी है जिस प्रकार दिवाली की बात होती है तो दिवाली पे हम सबसे पहले पूजा करते हैं कि सारे के सारे विगन हर ले हमें बहुत अच्छा जो भी पात है वो दिखाए और उसके बाद हमें पुद्धी मिले जो हम करना चाहते हैं वो हम ठीक से कर पाएं सस्टेन कर पाएं अपने आपको hard work कर पाएं efforts कर पाएं और उसके बाद जब वो सब कुछ आ जाता है मालक्षमी आ जाती है तो उसको मेंटेम भी करना है तो अब आप उसको किसी भी sequence में ले लीजिए ठीक है obstacles हरे गनपती जी ने फिर उसके बाद में मालक्षमी आई आपने जो भी effort किये काम किये और लक्षमी जी आने के बाद में आपने पूजा की सरस्वती जी की ता कि आपको पुद्धी मिले आप उस सब धन धाने को समेट के रख सकें अपने पुद्धी मता के साथ so yes your intelligence that is really very important so देखे आज के दिन जब हम बात कर रहे हैं वीना की और पुस्तक की तो कुछ ऐसी बाते कर लेते हैं कि क्या क्या हमें इस दिन remedies और उपाय करने चाहिए students के लिए भी हाला कि सब ही को मासा रस्वती की पूजा करनी है डेली करनी है लेकिन ये कुछ ऐसा दिन है special day है जब हम बात करते हैं क्यों पीले रग की बात होती है क्योंकि जब बात हो रही है पुस्तक की यानि ग्यान की नॉलेज की और ग्यान जो हम कहते हैं वो सबसे ज्यादा और ग्यान को रिप्रिजेंट कौन करता है जुपिटर प्रस्पती जब बात हो रही है प्रस्पती की ज की बात करेंगे और जब बात होती है इसraszam करें ढूर फीर बुद्धी- की तो जब हम मासारस्वती की पूजा करते हैं तो बुद्धी मिलती है तो ये यह दोनों के दोनों ग्रह उसी तरहां से हमारे स्ट्रेंग्टिन होते हैं और और यह रंग है ना पीला यह हम सब जानते हैं पीला रंग जो है शांती का रंग है कितना काम मिलता है मेडिटेट करते हैं जब हम और मेडिटेशन के लिए भी उस किया जाता है पीला रंग stability के लिए यूज किया जाता है पीला रंग knowledge के लिए यूज किया जाता है और ये सब चीजें ये जो stability और calmness, peacefulness ये सम मिलती है हमारे को health अच्छी मिलती है yellow color जब हमारी life में सराम्डिंग्स में होता है so ये बहुत ही शांती का रंग है so तब ही बोला जाता है चंदन का तिलक लगाना चाहिए जिससे की मन शांत रहे चंदन की अपनी qualities है ठंडा रहने की और उसके साथ में रंग बीला so देखे सबसे पहले बात करते हैं आज के दिन आपके घर में जो बच्चे हैं उनको आप पूजा करवाएं सुबह जो है स्नान करवा के बेसाखी के दिन और उनके हाथ से आप पीली मिठाई कुछ पी लड्डू हो सकते हैं पीला बैनानाज हो सकते हैं फ्रूट्स में और पीले चावल हो सकते हैं तो ये इनका आप उगलगबाएं मा सरस्वती की आरादिना करवाएं और इससे आप देखेंगे कि बच्चों की जो स्टाडीज हैं हालाकि पढ़ना उनी को है आक्शन उनी के हैं लेकिन ये जो ब्लेसिंग्स होती हैं मा सरस्वती की ये उनको मिलती हैं जिन बच्चों की कुंडली में बुध कमजोर है या बुध अस्थ है उन बच्चों को पढ़ाई में कहीं न कहीं आपस्टेकल्स आते ही हैं तो उसके लिए उन बच्चों के लिए आप क्या करवाएंगे हरे रंग के फल फ्रूट जो है वो अर्पित करवाएं बसंत पंचमी के तिन और उसी के साथ में उनको मा सरस्वती के सामने पीले नीठे चावल अर्पित करवाएं तो इससे भी आप देखेंगे कि उनका बुध जो है वो स्ट्रेंग्टन होता है और जो इंडेलिजजन्स है वो इंक्रीज होती है जिन बच्चों के इस साल कोई कंपाटिटिव इҐंग उन बच्चों के लिए हम क्या कर सकते है उन बच्चों को क्या करणा है जो छे मुखी रुद्राक्ष अगर आप देखें आपको मिल जाएगा एजीली छे मुल्की रुद्राक्ष धारन करवाईए सुभा और उसके बाद में उनको ग्यारा पत्ते तुलसी के वो खाने को कहेंगे लेकिन चबाना नहीं है सीधा पानी के साथ निकलना है और यह करने से भी आप दे पाई फॉलो कर सकते हैं एवरी थर्सडे और मा सरस्वती की पूजा तो डेली ही करना है और जब बात करते हैं जिन बच्चों की स्टडीज शुरू होनी है या भी स्टार्टी नहीं हुए जैसे हम बात करते हैं धाई तीन साल के बच्चे उन्होंने अभी पढ़ना बच्चों की टंग के उपर ओम लिखिये और इससे भी आप देखेंगे कि उनकी इंटेलिजन्स इंक्रीज होती है बार बार कह रही हूं सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ रेमिडी नहीं फॉलो करना है बच्चे के साथ में एफ़र्ट करना उसको सिखाना टीचिंग्स करना य सब बहुत इंपॉर्टन है और बच्चों की अपनी भी एफ़र्ट जरूरी है लेकिन ये सब जो रेमिडीज है इनको करेंगे तो डेफिनिटली जो इफेक्स है वो डबल हो जाते हैं जिन बच्चों के पैरेंस इस बार सूच रहे हैं कि इस साल में उनकी अद्मिशन्स कर पैन से उनसे ओम लिखवाईए और जब वो ये करते हैं तो आप ये समझें कि बसंत पंचमी से उनकी स्टडीज उनका जु कारियर है पढ़ाई का वो शुरू हो गया है तो ये बहुत एक शुब दिन है और श्पीशिस डे है हला कि हमें डेली है सब चीजें फॉलो करनी ज विश्वास होना बहुत सरूरी है अगर आप विश्वास रखते हैं तो लॉजिक्स अपने आप आपको समझ में आ जाते हैं तो विद एवरी ये नो विद एंटायर हंड़र्ट परसें ट्रस्टने फर फेथ ये नीड तो परफॉर्म इस रमेडीज ये उपाय आप मा का चित्र जो होता है फोटो वो कहीं पर प्लेस कर सकते हैं जिससे कि उनको ब्लेसिंग्स एवरी टाइम मिलती हैं हाला कि सारे एफ़र्ट्स बच्चों के होते हैं बट ब्लेसिंग्स आ रीली बरी इंपोर्टन इस एनरजीज आर रीली मिरेकिलस और माजिकल सो ठीक है य जिन बच्चों को जब बात हो रही थी कि इन्होंने इस पार देने है या फिर कोई उनके बड़ी कक्षा के ग्जाम्स है उन बच्चों के हातों से आप रिलीजियस बुक्स जो हो डोनेट करवाईगे तैंपल्स में भी करवा सकते हैं आसपास लोगों को भी और उसके साथ में कॉपीज जो है वो नीडी बच्चे जो है पूर बच्चे है उनको आप कॉपीज पैंसिल्स पढ़ने का समान जो है स्टडी से रिलेटिद मेटीरियल वह आप डोनेट करवाईगे तो आप देखेंगे कि जब आप सब के लिए यह स्प्रेट करना शुरू करते हैं मिठ और बच्चों के लिए ब्लेसिंग्स की बात कीजिए और मासरस्वती हम सभी को ब्लेस्ट करें अच्छी इंटेलिजेंस बुद्धी के साथ में और सभी के लिए यह एक बहुत अच्छा पावन पर फू थाक्यू सो मच और वेरी ब्लेस्ट देया है